नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं आपके साथ अमित कुमार। आज हम आप पहुंचे हैं झारखंड के एक ऐसे school में जहां बच्चे को घर से बुलाकर school में कैसे पढ़ाई करवाई जाए और सीटी बजा के इस माध्यम से बच्चों को घर से school तक लाया गया है। आइए हम बात करते हैं, एक बार देखते हैं सीटी कैसे बजा रहे हैं यहाँ के school के शिक्षक और कितना जागरूक कर रहे हैं यहाँ की पब्लिक को। सीधे हम बात करते हैं यहाँ के शिक्षकों। जी सर बताइए।
मैं हीराकांत झा, प्रभारी प्रधानाध्यापक, राजकीयकृत उत्क्रमित उच्च विद्यालय हटिया। jharkhandsarkar की यह एक बहुत प्रतीक्षित योजना जो कि सब समाज के सभी बच्चों को, चाहे वो आर्थिक दृष्टिकोण से पिछड़े हों, चाहे वो किसी भी तरह से पिछड़े हों, वैसे बच्चों को विद्यालय तक ला करके और शिक्षित करना है। कोई भी बच्चा छूट न जाए, ये हमारा प्रण है। हम शिक्षक के नाते समाज के हर एक बच्चे को शिक्षित करेंगे और हम इस क्षेत्र को आगे बढ़ाएंगे। धन्यवाद।
शिक्षा के लिए जागरूक करने के लिए उनके अभिभावकों को कितना मोटिवेट कर पा रहे हैं ये शिक्षक, सीधे बात करते हैं शिक्षिका से। जी मैम, कैसे अभिभावकों को आप मोटिवेट कर पा रहे हैं?
हम लोग गली गली में, मोहल्ले मोहल्ले में जा करके घर घर से बच्चों को लाने के लिए सीटी बजा रहे हैं और बच्चों के द्वारा ही उनको अपने school तक लाने के लिए प्रयास कर रहे हैं।
एक गाना बनाइए, पूछ लीजिए क्या गाना।
और बच्चे आ रहे हैं और उसके बाद फिर हम लोग जो संख्या कम हो रही थी उसको सीटी बजा करके वो संख्या बढ़ा रहे हैं।
पेश किया जा रहा है अभिभावकों को मोटिवेट करने के लिए, क्या है वो गीत?
बच्चों को school लाने को गलियों में जाएंगे, बच्चों को school लाने को गलियों में जाएंगे, बच्चों को school लाने को गलियों में जाएंगे, फिर भी वो ना आए तो सीटी बजाएंगे, फिर भी वो ना आए तो सीटी बजाएंगे।
को बुलाने को गलियों में जाएंगे, मिलाएंगे, गलियों में जाएंगे, न आए तो
अब बच्चों से बात करते हैं हम, कैसे आ रही हैं आप लोग school?
हम लोग आ, हम लोग तो ठीक आते हैं, लेकिन जो बच्चे नहीं आते हैं ना, उनके लिए हम लोग सीटी बजाते हैं, और नहीं आते हैं तब भी सीटी बजाते हैं और उनके घर जाते हैं बुलाने।
एक बच्ची और है हमारे साथ, उनके साथ बात करते हैं।
अपना परिचय दो। परिचय दो।
मैं सृष्टि कुमारी इस school की प्रधानमंत्री हूँ। मैं क्लास एट में पढ़ती हूँ और हम लोग ये चाहते हैं कि जो भी बच्चे घर में बैठे हैं उनको हम गली मोहल्ले तक जाके सीटी बजाकर उनको भी school आने के लिए प्रेरित कर सकें।
क्या कर रहे हैं आज स्पेशल?
सर, आज हम लोग सीटी बजाओ बच्चों को बुलाओ का अभियान जारी किए हैं ना। इसके अंदर जितने भी टीचर्स हैं बच्चों के साथ हम लोग घर घर जाके हर गली मोहल्ले से बच्चों को सीटी बजा के बुला रहे हैं ना। बहुत बच्चे होते हैं कि बहुत आने के लिए ठंड की वजह से इच्छुक नहीं होते हैं, तो इस कार्यक्रम के तहत जो भी हमारी jharkhandsarkar ने किया है, इसके तहत बच्चे मतलब इसमें बहुत जागरूक हो रहे हैं और उनको खुशी भी हो रहा है, बजा मतलब एक उनके अंदर उत्साह भी है कि सीटी बजा के बच्चों को बुलाया जा रहा है।
jharkhandsarkar की ये पहल और शिक्षकों के साथ मिलकर घर को घर से बच्चों को लाने की ये कवायद कितनी सराहनीय पहल कर रहे हैं ये लोग।